तो Hello friends, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। आज का जो हमारा वीडियो है वो वीडियो Adhar card के बारे में होने वाला है। Adhar card के बारे में आप लोगों को थोड़ी सी जानकारी देने वाला हूँ, तो टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं कर लेता हूँ वीडियो को स्टार्ट और आप लोगों को बताता हूँ। तो दरअसल दोस्तों बात यह है कि जो आज हमारे Adhar card की ऑफिशियल वेबसाइट है uidai, उन्होंने ट्विटर पर ट्वीट करके बताया है कि जो हमारा Adhar card है इसकी साइज को और इसके पैटर्न को जिस सेम लाइक के जो हमारा एटीएम कार्ड होता है और जो डेबिट कार्ड होता है, क्रेडिट कार्ड होता है, उसकी तरह कर दिया जाएगा, यानी कि बदल दिया जाएगा। पहले जो हमारा Adhar card था, पहले क्या मतलब अभी भी हमारे पास वही Adhar card है, उसका साइज़ भी थोड़ा सा बड़ा होता है और उसको कैरी करने में, पॉकेट में डालकर रखने में या वॉलेट में डालकर रखने में भी थोड़ी सी दिक्कत आती है। और दूसरी बात यह है कि मतलब वो वाटर प्रूफ भी नहीं होता है, यानी कि अगर हम वाटर प्रूफ उसको करने के लिए प्लास्टिक कोटेड या लेमिनेशन उसके ऊपर करवा सकते हैं, लेकिन वो उतना सिक्योर नहीं रहता है जैसे एटीएम कार्ड और डेबिट कार्ड होता है। तो इन्होंने इसमें ये चेंजिंग कर दी है और अगर हम लोग भी उसको चेंज करवाना चाहते हैं या आप लोग उसको चेंज करवाना चाहते हो, नए Adhar card को देखना चाहते हो या मंगवाना चाहते हो, तो इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है uidai, उसके ऊपर लॉगिन करके आप लोग वहाँ से अप्लाई कर सकते हो। वहाँ से अप्लाई करोगे तो वहाँ से आप लोगों को इसके पचास रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा, पचास रुपये की फ़ीस देनी पड़ेगी। उसके बाद कुछ दिनों के बाद स्पीड पोस्ट के ज़रिए आप लोगों को एड्रेस पे Adhar card डिलीवर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो में दी गई हुई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Bye bye.